Hello friends, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों बता दें कि India vs Pakistan का मंच फिर तैयार, एक बार होगा फिर प्रहार। Super चार का schedule, Super चार राउंड में पहुंची चारों टीमों को आपस में एक दूसरे से भिड़ना है। हर टीम बाकी तीन टीमों के खिलाफ एक एक मैच खेलेगी। फैसला हो चुका है, तारीख भी तय हो चुकी है और माहौल तो पहले से ही तैयार है, बस अब Sunday का इंतजार है। Asia Cup 2022 में सात दिनों के अंदर दूसरी बार भारत और Pakistan की टीमें टकराने जा रही हैं और इसके साथ ही दोनों टीमों को फैंस समेत विश्व क्रिकेट के सामने सामने एक बार फिर जोरदार मुकाबला का शानदार नजारा होने वाला है। अपने आखिरी मुकाबले में Hong Kong को बुरी तरह से हराने के साथ Pakistan ने Super चार राउंड में अपनी जगह बना ली है। इसके साथ ही रविवार चार सितंबर को भारत Pakistan की टक्कर होगी। Pakistan की Hong Kong पर जीत के साथ ही टूर्नामेंट के Super चार स्टेज की चारों टीमों का फैसला हो चुका है। सबसे पहले अफगानिस्तान ने ग्रुप बी में श्रीलंका और बांग्लादेश को हराकर अपना टिकट कटाया था। इसके साथ भारत ने ग्रुप ए में Pakistan और Hong Kong को हराकर अपनी जगह बनाई थी। इसके ग्रुप बी से श्रीलंका ने करो या मरो के मैच में बांग्लादेश को हराते हुए दूसरे दौर में अपना नाम लिखाया और अब Pakistan ने ग्रुप ए में अपना सीट पक्की कर ली है। Super चार के मुकाबले की शुरुआत शनिवार तीन सितंबर से होगी और पहले ही मैच में श्रीलंका अफगानिस्तान की टक्कर होगी। अफगानिस्तान ने ग्रुप मैच में श्रीलंका को आसानी से हरा दिया था। सबसे ज्यादा नजरें और इंतजार हालांकि भारत और Pakistan के मुकाबले का होगा। एशिया कप के सीरीज के अभाव में दोनों टीमों एक से ज्यादा मैच कभी कभार ही खेल पाती हैं। पिछली बार 2018 के Asia Cup में ही दोनों दो बार टकराए थे। अब इस बार ऐसा होगा। भारत ने पहले मैच में Pakistan को पांच विकेट से हराया था और दूसरे मैच में भी मजबूत दावेदार के रूप में टीम India उतरेगी। भारत के अगले दो मैच श्रीलंका और अफगानिस्तान से होंगे। इसमें अफगानिस्तान के खिलाफ मुकाबले को लेकर खास उत्सुकता है क्योंकि मोहम्मद नबी की कप्तानी में अफगान टीम ने लगातार अच्छा प्रदर्शन किया है। अफगानिस्तान से उलटफेर की उम्मीदें भी लगाई जा रही है। अब ऐसा होगा या नहीं इसका पता आठ सितंबर को दुबई के मैदान पर ही चलेगी। Pakistan के खिलाफ ऐसी होगी भारत की playing 11. दोस्तों बता दें कि रोहित शर्मा करवाएंगे इन घातक प्लेयर्स की entry. India vs Pakistan Asia Cup 2022 Hong Kong को 155 रनों से हराने के साथ ही Super चार के लिए क्वालिफाई कर लिया। अब रविवार को फैंस को भारत और Pakistan के महामुकाबला देखने को मिलेगा। इस मैच में रोमांचक अपने चरम पर होगा। इसके साथ कप्तान रोहित शर्मा कोई का भी नहीं छोड़ना चाहेंगे। वहीं खराब फॉर्म से जूझ रहे कई स्टार प्लेयर्स को बाहर का रास्ता दिखा सकते हैं। दोस्तों बता दें कि Pakistan के खिलाफ कप्तान रोहित शर्मा के साथ केएल राहुल ओपनिंग करने उतर सकते हैं, लेकिन राहुल अपनी फॉर्म में नजर नहीं आ रहे हैं। फिर भी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले वो हासिल करना चाहेंगे। नंबर तीन पर विराट कोहली को मौका मिल सकता है। विराट कोहली ने Hong Kong के खिलाफ शानदार हाफ सेंचुरी लगाई थी। अगर Pakistan के खिलाफ ये तीन बल्लेबाज चल गए तो भारत और Pakistan की आसानी से मैच जीत जाएंगे, ऐसा रह सकता है। दोस्तों बता दें कि नंबर चार पर स्टार खिलाड़ी सूर्य कुमार यादव को जगह मिल सकती है। सूर्य कुमार यादव ने Hong Kong के खिलाफ दिखाई कि वो क्या कर सकते हैं। उन्होंने गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाते हुए तूफानी पारी खेली थी। सूर्य कुमार यादव को भारत का एबी डिविलियर्स माना जाता है। नंबर पांच पर स्टार ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या को मौका दिया जाएगा। दोस्तों बता दें कि अपने दम पर Pakistan के खिलाफ पिछले मुकाबले में भारत को जीत दिलाई थी हार्दिक पांड्या ने। वो कप्तान रोहित शर्मा playing 11 में विकेट कीपर की जिम्मेदारी दिनेश कार्तिक और ऋषभ पंत से किसी एक को दे सकते हैं। Pakistan के खिलाफ पिछले मुकाबले में दिनेश कार्तिक को मौका मिला था। दिनेश कार्तिक ने अपने खेल से सभी की दिल जीत लिया था। उनके पास अपना अनुभव है जो टीम इंडिया के काम आ सकता है। कप्तान रोहित शर्मा तेज गेंदबाजी के आक्रमण के लिए भुवनेश्वर कुमार और अर्शदीप सिंह को चुने हैं। ऐसे दोनों ही खिलाड़ी खूंखार गेंदबाज में माहिर है। इन प्लेयर्स के पास ओवर्स में गेंदबाजी करने की गजब कला मौजूद है। वहीं खराब फॉर्म से जूझ रहे आवेश खान की जगह रविचंद्रन अश्विन को मौका मिल सकता है। स्टार स्पिनर युजवेंद्र चहल को मौका दिया जा सकता है। चोटिल रविंद्र जडेजा की जगह टीम में शामिल किया गया अक्षर पटेल को playing 11 का हिस्सा बनाया गया है। Pakistan के खिलाफ भारत की संभावित playing 11। दोस्तों बता दें कि रोहित शर्मा कप्तान, केएल राहुल, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, दिनेश कार्तिक, हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल, भुवनेश्वर कुमार, अर्शदीप सिंह, युजवेंद्र चहल, रविचंद्रन अश्विन। यह है दोस्तों भारत की संभावित playing 11। ये बहुत बड़ा मुकाबला India vs Pakistan के बीच होने जा रहा है। Super Sunday का इंतजार है फैंस को, Star Sportfans को Super Sunday का इंतजार बस करना है। Super 4 के मुकाबले की शुरुआत तीस सितंबर से ही हो जाएगी और पहले ही मैच में श्रीलंका अफगानिस्तान की टक्कर होगी। और वहीं Super 4 में चार सितंबर Super Sunday को India vs Pakistan का टक्कर होने जा रही है। दोस्तों बता दें कि Pakistan ने Hong Kong पर जीत के साथ ही टूर्नामेंट के Super 4 की स्टेज की चारों टीमों का फैसला हो गया है। सबसे पहले अफगानिस्तान ने Super 4 ग्रुप में अपनी श्रीलंका और बांग्लादेश को हराकर अपना पक्का किया था। इसके बाद भारत ने ग्रुप ए में Pakistan और Hong Kong को हराकर अपनी जगह बनाई थी। इसके ग्रुप बी से श्रीलंका ने करो या मरो के मैच में बांग्लादेश को हराते हुए दूसरे दौर में अपना नाम लिखाया था। और अब Pakistan ने ग्रुप ए से अपना ही भी टिकट पक्का कर लिया है। दोस्तों, वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.